हे दोस्तो नमस्कार हमारे अपनी यूट्यूब चैनल टोटल इस्टिडी आई क्यों में आप पस्वागत है आज हम बात करेंगे दोस्तो गवर्मेंट ने पॉसको एक्ट है जो बच्चों का कानू ने उसमें सुदार कर दिया है जी हाँ दोस्तो तो इसी के बारे में हम बात करेंगे यदि दोस्तो वी तक आपने अमरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप आप अमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब करने को बेल आइकन का बटन जिरू दबाएं जिससे के वीडियो का लेटे नोटिफिक्शन आप तक पहुंच सके प्रें और ये ये भी आ जाता है सोसल मीडिया दोरा उनको यहांनुद पीरन दे सब आ जाता है तो इस तो अभी चर्चा में क्यों है क्योंकर कटूआब सूरत में एक लड़की का गैंग रेप हुआ है मतलब आपको मालों में लड़की के साथ जो जमू कस्मीर्य में कटूआब य गुजरात तो इस कारण से चर्चा में था तो गॉवर्मेंट ने कानून बना दिया इसमें देखी पहले क्या थे इसमें प्रावदान आपको बताते हैं फिर जो अभी की है उनके बारे में देखिए पहले क्या था कम से कम साथ साल एवं अधिक से अधिक उम्र कैद होती थी गोट अलगलग सजा दे सकती थी थी दूसरा तो शोले शाल तक के बच्चों के बच्चों के ये पॉसकों के अंत्रगर्द तो दोश्तों ये पेले अभी ये प्रावदान थे तो इम्हें आप देख सकते हैं कि जासे जाता क्या है दस साल है ना तो उम्र कैद है ना फांसी है मतलब उम्र कैद तो है फांसी नहीं है तो अभी इसमें क्या कैसोधार की गए गए है वो इसमें जमानगत भी मिल जाती थी तो आप देखते हैं किस प्रकाश से हमारे कानूनों का दूर प्यों जमानगत मिल जाती है यही कारण से सीस्टी एक्ट भी शुर्फियों में आया था उसमें भी जमानगत मिल रही है तो ठीक है अब इसमें क्या है इसमें पहला प्रावधन यह सई गिया कि अग्रिम जमानत नहीं मिलेगी यदि आपके केस हो गया मतलब जमानगत मिल जाती छूड़ जाते है गेड़ी तो कैस चलता रहता तो अब जमानगत नहीं मिलेगी जमानगत ठीक है और कम से कम 10 साल सजा होगी देखिए इसमें सास साल था लेकिन भी ता लेकिन 12 साल की बच्ची यह लड़की है उससे दुश्करम किया तो पांसी होगी ठीक है और 16 साल की बच्ची है तो उसमे 20 साल की सजा होगी या फिर 16 साल की बच्ची ये 20 साल इसमें जो गैंग रेप हुआ है उसमें गैंग रेप में उम्र कैद मिलेगी ठीक है 16 साल की बच्ची की सा गेंग रेफ में उम्र कहती है नेश्ट है ये बहुत अच्छा प्रावदान हुगा है मारे केस काफी लंबे चलते रहते हैं तो 6 मंत में केस का फैसला पुलिस जाज कर लेगी ठीक है और 2 मंत में पूरी सुनवाई होगी एवं पास्ट्रेक कोड का भी गठन होगा और वो भी 2 मां में पूरी सुनवाई हो जाएगी तो फ्रेंड्स ये सेंटर गवर्मेंट ने ये कानून बना दिया है अभी मतलब कानून बन जाएगा ये सुदार किये हैं प्रेंड्स ये हमने आपको बताया है जो पॉस्को एक्ट है उसके बारे में यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो और आप चाहते हैं किसी प्रकार के वीडियो आपके मुवाईल पर आएं तो आप हमारे चैनल को सब्स्राइब कर सकते हैं टोटल इस्टडी आईक्यू को और हमने इस से पहले प्रॉपर टोटल मतलब पॉस्को एक्ट पर एक वीडियो बनाया है आप उसको भी देख सकते हैं ठीक है दोस्तों हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्नवाद